जैस सचिदानन दोस्तों सोर्थ्रोट टॉंसिल गला खराब होना यह सब आजकल बहुत ही कॉमन प्रॉब्लिम्स है तो जब भी आपका सोर्थ्रोट हो या आपका गला खराब हो या आपको टॉंसिल्स की तकलीफ हो तो आप क्या करेंगे दवाईया खाने से बेटर है कि कुछ घरगुत्ती इलाज किया जाए जिससे भी हमको काफी फाइदा हो सकता है तो जब भी आपको सोर्थ्रोट या टॉंसिल्स की तकलीफ हो तो सबसे पहले इस तरह के रोलर्स आपको मार्केट में मिल जाएंगे काफी सस्ते रोलर्स होते है हे इन रोलर्स से आप गले पर इस तरह से मसाच कीजिया कि जैसे सुभे अपने लगां कि दो पांच मिनट कर लिया रूपेर को ने शाम को ने सब्सक्राइब कर लिया और आथ को सोने के पहले 5 मिनिट कर लिया इस प्रकार के रोलर किसी तरह कि रोलर आपको मिल सकते हैं ज़रॉरी नहीं है कि जो में यूज कर रहा हूं उसी तरह का हो कोई भी प्रकार का जो रोलर हो उससे आप हिस तरह से में तो घले परissä के दूसरा है मुद्रा में संख मुद्रा बहुत effective है। संख मुद्रा कैसे की जाती है? तो यह जो आंगुठा है इसको इसां अंगुठा के नीचे आप लगा दीज़ें और मुठी बंकर लीजें और अंगुठा और इंडेक्स फिंगर को आप जोड़ लेंगे और बाकी की तीन फिंगर्स आप इस तरह से कर लेंगे संख्मुद्रा भी सोर्थ्रोट टॉंसिल्स में बहुत फाइदा पहुचाती है तीसरा हल्दी का काढ़ा हल्दी का काढ़ा भी बहुत ही आपको फाइदा पहुचा सकता है और चौथा अक्यूप्रेशर पॉइंट अगर आप देखें तो गले के जो पॉइंट है यह सारे अंगुठे के नीचे के हिससे में है तो उस point को आप हलका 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 प्रेस कीजिए अंगूठे के नीचे के हिस्से को प्रेस कीजिए या फिर अंगूठे को इस तरह से गोल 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 फिर आईए इससे भी आपको काफी relief मिलेगी तो ये गरगुत्थी इलाज है और इससे शायद आपको बहुत आराम हो जाए और आपको दवाईया वगरे लेने की जरूरती ना पड़े कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताईएगा जै सच्चिदानंद